नमस्कार मित्रों आज हम आपकी पास कुछ ऐसा चीज दे रहे हैं जो आपके लाइब को बदल सकता है आपकी नबाग गरह में कोई भी गरह खराब है उसको ठीक कर सकता है आए बोजानियों वो चीज क्या है वो चीज है घरी के पीछे लिखना है और इसके लिए समगरी क्या चाहिए वो भी आप धियान से सुनुएं गरना क्या है सबसे पहले अगर जदि आपके घर में पुराना घरी है उसको आप अगर जदी उसमें सेल नहीं लगा हूआ वैटर लगा नहीं रहे अगर वो चले नहीं तो आपके जीवन काल को तहस नहस कर सकता है कहा गया बंद घरी किसमत को बंद कर देता है इसलिए घर में कभी भी बंद घरी मत रखी चाहे वो कोई भी बंद घरी हो, हाँ घरी क्यों नहीं हो बंद घरी को घर में नहीं रखना चाहिए क्योंकि बंद घरी हमारे जीवन में सिर्फ नकारात्मकुर्जा लाता है और घरी ही एक ऐसा चीज है जो हमेशा कारात्मकुर्जा देता है समय से उठना समय से सोलाना समय से खिलाना समय से खिलाना ये घरी ही कहता है घरी दिन भर चलते रहता है चोब इस घंटा चलते रहता है और घरी के पीछे जदी आप ये नंबर लिख दीजेगा तो आपका प्यार आपका हो जाएगा हो जाएगी इसमें जड़ा भी संदय नही यह तीनों चीज को घी से मिला करके इसका इंक बना लिजे, स्याही बना करके किसी भी स्टिकर पर अपना डेट आउ पर्थ लिख देज़े, अगर जदी डेट आउ पर्थ आपको याद नहीं है, तो आप उस स्टिकर पर स्रिक 9 लिख देजे, यह 9 लिखने से आपका किस्मत बद जाय कंकि नो एक से शुर्व होता है नो के बाद आंत बाद यह जिरु आंगे एक और सुन से एक स्ट पी और सुने में आंत हångu नहीं करें एक से लेकर के नो तक कुलेंगे दस नहीं कुलाएंगे इसलिए मैंने आपको नो लिखने के लिए अगर जोड़ी आप नो लिखते हैं तो ये बात हाँ आप मान लीजिए आप 100% मानिए ठीक है कि आपको जो है कोई नहीं रोक सकता है आप जिरिफ जो है आपको प्यार पाने में कोई नहीं रोक सकता है नवक ग्रह में जानते हैं ये नो ग्रह है नो ग्रह का दसा जो चलते रहता है पर तेक मनुस्य में छे ग्रह का दसा चलता है अगर एक भी ग्रह खराब हो जाता है तो इसमें उसका बिनास हो जाता है तो ग्रह को ठीक करने के लिए घरी के पीछे ये शिरिफ नंबर लिखना ह अपना डेट अब वर्थ और उसमें अगर डेट अब बर्थ आप नहीं जानते हैं तो नौलिक दीजी आपका कल्यान हो जाएगा वीडियो को देखना है वीडियो को लाइक करना है वीडियो को सस्क्राइब करना है और वीडियो को सेर करना है ये घरी के उपाय से आपका किस् हो जाएगा आप इसे करके देखिए आपको जो हंडिट परसेंट लाब होगा जै माकाली कि